नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग में लेखापाल एवं क्लर्क के तेरह सौ उनतीस पदों पर भर्ती निकली है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय समूह ग के दो सौ पंचानवे पद, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक समूह ग के छः सौ चौबीस पद, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा समूह ग के तीन सौ अंठावन पद, यानी कि टोटल बारह सौ सतहत्तर पद एवं सतर्कता अनुष्ठान के टोटल बावन पदों पर यह भर्ती निकली है। यानी कि टोटल तेरह सौ उनतीस पदों पर यह भर्ती निकली है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि कोटिबार रिक्तियों की संख्या दी गई है। अगर ऑनलाइन आवेदन डेट की बात करें तो इसका ऑनलाइन आवेदन एक पाँच दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। अंतिम तिथि इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस, आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस, आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। आवेदन शुल्क की बात करें तो चार सौ रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किए गए हैं। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय पद के लिए किसी भी विश्वविद्यालय से स्नातक पास होना चाहिए एवं आपको कम से कम वन ईयर का कंप्यूटर कोर्स सर्टिफिकेट होना चाहिए। पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक पद के लिए भी योग्यता सेम रखी गई है। पुलिस उपनिरीक्षक लेखा पद के लिए किसी भी विश्वविद्यालय से वाणिज्य में स्नातक पास होना चाहिए एवं ओ लेवल यानी कि कम से कम वन ईयर का कंप्यूटर कोर्स सर्टिफिकेट होना चाहिए। आयु की बात करें तो अभ्यर्थी ने दिनांक एक सात दो हज़ार इक्कीस को इक्कीस वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो और 28 वर्ष से अधिक की आयु पूर्ण न की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म दिनांक एक सात उन्नीस सौ तिरानवे से पूर्व एवं एक सात दो हज़ार के बाद न हुआ हो। चयन प्रक्रिया की बात करें तो इसमें आपका ऑनलाइन लिखित परीक्षा लिया जाएगा। टोटल 400 अंकों का लिखित परीक्षा लिया जाएगा, जिसमें कि समान हिंदी एवं कंप्यूटर ज्ञान के टोटल 100 अंकों के प्रश्न होंगे। सामान्य जानकारी सामायिक विषय के 100 अंकों के, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा टोटल 100 अंकों की होगी। मानसिक अभिरुचि परीक्षा, तार्किक परीक्षा भी टोटल 100 अंकों की होगी, यानी कि टोटल 400 अंकों का आपका एग्जाम लिया जाएगा। ऑनलाइन एग्जाम में पास अभ्यर्थियों की हाइट एवं चेस्ट की माप की जाएगी, उसके बाद उसका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय पद के लिए आपको कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट हिंदी में, 30 शब्द प्रति मिनट अंग्रेजी में टाइपिंग लिया जाएगा। न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी आशुलिपि श्रुति लेखन लिया जाएगा।
एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक पद के लिए आपको सिर्फ 25 शब्द प्रति मिनट हिंदी एवं 30 शब्द प्रति मिनट अंग्रेजी में टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। वहीं पुलिस उप निरीक्षक लेखा पद के लिए आपको कम से कम 15 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकन यानी कि हिंदी में टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो इस भर्ती के लिए आप ऑनलाइन आवेदन एक पाँच दो हज़ार इक्कीस यानी कि एक मई से कर सकते हैं। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।